नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और उनकी पत्नी राबड़ी देवी की दोनों की मुलाकात हो चुकी है। आप तस्वीरों में देखिए किस तरह से धूप में दोनों बैठे हैं। राबड़ी देवी भी हैं, लालू प्रसाद यादव भी हैं और दोनों एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं। ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप LiveCities पर देख सकते हैं। देखिए अपनी स्क्रीन पर किस तरह से लालू यादव और राबड़ी देवी साथ में बैठे हैं। ये RIMS अस्पताल के पेइंग वार्ड की तस्वीर है। जब राबड़ी देवी लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने के लिए पहुंची, उसके बाद ये तस्वीर सामने आई है। देखिए चेयर लगे हैं वहां पर और राबड़ी देवी और लालू प्रसाद यादव दोनों बैठे हुए हैं, एक दूसरे के साथ बातचीत हो रही है। आपको बता दें कि कुल 20 महीनों के बाद लालू प्रसाद यादव और राबड़ी देवी के बीच में मुलाकात हुई है। दोनों एक दूसरे के सामने आए हैं। राबड़ी देवी के रांची पहुंचने के बाद से ही सियासत लगातार गर्म है, इस पर सियासत हो रही है। माना यह जा रहा है कि दोनों की मुलाकात काफ़ी अहम है क्योंकि विधानसभा चुनाव 2020 इसी साल होना है और दोनों इस पे चर्चा कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ राबड़ी देवी के भी आंख का ऑपरेशन हुआ है, दिल्ली से लौटी हैं और वो लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने के लिए रांची के RIMS अस्पताल पहुंची हैं। इधर लालू प्रसाद यादव की भी सेहत लगातार बिगड़ती सुधरती रहती है। खबरें आती हैं कि कभी उनका शुगर फ्लक्चुएट कर रहा है तो कभी बीपी फ्लक्चुएट कर रहा है। इन सब के बीच राबड़ी देवी मुलाकात करने के लिए लालू प्रसाद यादव से पहुंची हैं रांची के RIMS अस्पताल। सियासत काफ़ी ज़ोर शोर से हो रही है क्योंकि माना यह जा रहा है कि जिस तरह से संगठन को मजबूत करने की कवायद में पार्टी के सीनियर लीडर लगे हुए हैं, रघुवंश प्रसाद सिंह हो या फिर शिवानंद तिवारी हो, दोनों अपनी नाराज़गी भी जताते रहते हैं और कहते हैं कि पार्टी में जल्द से जल्द संगठन को मजबूत करने के लिए समितियों का गठन होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं इस बीच ये तस्वीरें सामने आई हैं जब लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने के लिए राबड़ी देवी RIMS अस्पताल पहुंची है। हालांकि जब वो पहुंची थी उस वक्त की भी तस्वीरें आप देखिए अपनी स्क्रीन पर, कुछ कह नहीं रही थी, बस मीडिया से बचते बचाते वो बस अंदर जाना चाह रही थी और लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करना चाह रही थी। रांची के RIMS अस्पताल जाने से पहले जब वो रांची एयरपोर्ट पर पहुंची थी उस समय मीडिया ने उनसे बात करने की कोशिश की तो उन्होंने कुछ कहा नहीं, बस वो निकल गई। आपको ये भी बता दें कि लालू प्रसाद यादव से मिलने सिर्फ राबड़ी देवी नहीं पहुंची हैं, उनके साथ उनकी बड़ी बेटी और राजद के राज्यसभा सांसद Misa Bharti भी शाम, शामिल हैं। इसके साथ ही साथ आपको ये बताएं कि जिस तरह से तेजस्वी यादव मुलाकात करने के लिए गए थे लालू प्रसाद यादव से और उसके बाद आने के आनन फान में आने के बाद कई बड़े फैसले उन्होंने लिए। इस बीच रघुवंश प्रसाद सिंह ने एक पत्र लिख दिया था लालू प्रसाद यादव को। उस पत्र में उन्होंने बताया था कि संगठन को मजबूत करने के लिए समितियों का जो गठन होना चाहिए वो नहीं हो सका है अभी तक, तो कहीं ना कहीं जल्द से जल्द इस पर फैसला लेना चाहिए। तो राबड़ी देवी और लालू प्रसाद यादव की मुलाकात, एक तो सेहत, दूसरी उस पर सियासत हो रही है और तीसरी मजबूत करने के लिए क्या कुछ वो टिप्स लालू प्रसाद यादव देंगे, क्योंकि काफ़ी लंबे अरसे से वो अपने परिवार से दूर हैं, पटना से दूर हैं। हालांकि वो मॉनिटरिंग करते रहते हैं। झारखंड में जिस तरह से महागठबंधन की जीत हुई तो उसमें लालू प्रसाद यादव किंग मेकर माना जाता है। अब जो है कि जब राबड़ी देवी लौटती हैं लालू प्रसाद यादव से मिलने के बाद, तो क्या कुछ होता है संगठन में, क्या कुछ बदलाव आते हैं, कौन से फैसले लेने पड़ते हैं, देखने वाली बात होगी। फिलहाल जब वो RIMS अस्पताल से निकलेंगी तो मीडिया से बातचीत में क्या कुछ कहती हैं हम आपको वो भी दिखाएंगे। आप हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहिए। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, Facebook पेज को लाइक करिए और विस्तार से खबरों को पढ़ने के LiveCities डॉट इन पर जाएँ। धन्यवाद।